हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे और हम भी ठीक है। ये देखिए, एक पपीता लाया था अम्मी ने पेड़ से निकाल के, तो थोड़ा हल्का सा पका हुआ है, ज़्यादातर कच्चा था। इसको अम्मी ने क्या किया, आधा ले लिया, छील के अच्छे से धो के फिर ग्रेट करके ले लिया है। थोड़ा सा इमली डाला है उसमें, थोड़ा सा नमक डाल दिया है और दो चम्मच ये देखिए गुड़ है ये। और ये बनने वाली है तीखी Khatti mithi chatni और ये बहुत ही लजीज बनने वाला है। जिसने खाया होगा उसको पता होगा, जो नहीं खाए वो ज़रूर खा के देखिए। अभी पपीता की सीज़न है और हमारे यहाँ तो सीज़न वाइज ही चीज़ें मिलते हैं, तो इसलिए अभी पपीता का सीज़न है और जिसके घर में है या फिर बाज़ार में मिलता है वो लेके आए और ऐसे चटनी बना के खाइए। ये देखिए, बातों बातों में मैंने दो सॉरी अम्मी ने दो सूखी हुई लाल मिर्च को जला लिया है और उसको भी मैश करके ले लिया है और उसके बाद सारे चीज़ों को अच्छे से मिलाया है अम्मी ने। बस तैयार हो गया है हमारी बहुत ही मज़ेदार लजीज चटनी। और अब मैं आप लोगों को बताते बताते मेरे मुंह से तो अभी भी पानी निकल रहा है, इतना ही ज़्यादा टेस्टी था। तो ये ज़रूर ट्राई कीजिए और ख़ुद भी खाइए, सबको खिलाइए। मेरी वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और ऐसे ही वीडियो आप लोगों को हर वक्त मैं ट्राई करूँगी देने की। और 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 कमेंट में ज़रूर बताइएगा आप लोगों को ये रेसिपी कैसे लगा है और अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बुरा लगा है तो मत कीजिएगा। खुदा हाफिज़।